सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel learn about medicine को और बेल आइकन दबाएं लेटेस्ट नोटिफिकेशन पाने के लिए।
Welcome friends, सो स्वागत है दोस्तों। आज के इस वीडियो में हम एक न्यू ड्रग के बारे में जानेंगे जिसका प्रयोग स्किन से संबंधित बीमारियों को ठीक करने के लिए लिया जाता है। उस दवा का नाम है desonide. Desonide cream, lotion, gel तथा फोम सभी प्रिपरेशन में अवेलेबल है। इस वीडियो में हम desonide cream के बारे में पूरी डिटेल जानेंगे। हम जानेंगे ये डेसोनाइड क्या है, यह क्रीम क्या स्ट्रेंथ में बनाई जाती है, इस क्रीम को क्या नाम से हम मेडिकल स्टोर पर खरीद सकते हैं, कितने रुपए में खरीद सकते हैं, साथ ही इसकी यूजेस पूरे विस्तार से किन किन स्किन प्रॉब्लम में इसका प्रयोग लिया जाता है, क्या यह क्रीम स्टेरॉइड है, क्या इसको बच्चों में प्रयोग लिया जा सकता है, साथ ही हम जानेंगे इसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं, कौन इसे यूज़ नहीं ले सकता तथा किस प्रकार से इसको अप्लाई करना चाहिए। ये सभी बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। इस वीडियो को अंत तक देखें जिससे पूरी जानकारी आपको desonide cream के बारे में मिल सके। साथ ही मेरे चैनल पर पहली बार है, वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलें। मैं हूं आपका होस्ट mohit dadhich, आप देख रहे हैं अपना YouTube channel learn about medicine. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। desonide cream एक सिंथेटिक नॉन फ्लोरिनेटेड कॉर्टिकोस्टेरॉइड दवा है जो एंटी इंफ्लामेटरी, एंटीप्यूरिटिक तथा वेसोकंस्ट्रक्टिव प्रॉपर्टी रखती है। मतलब ये स्किन पर सूजन तथा खुजली को ठीक करने के साथ साथ नसों को सिकोड़ने का भी कार्य करती है। अगर इस क्रीम की स्ट्रेंथ की बात करें तो ये 0.05% वेट बाय वेट की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। साथ ही जो इसकी पैकिंग है, तीन अलग अलग पैकिंग है, 10 ग्राम, 15 ग्राम तथा 30 ग्राम की पैकिंग अवेलेबल है जो पेशेंट की नीड के अकॉर्डिंग यूज ली जाती है। डेसोनाइड दवा का जेनरिक नाम है, इसे दवा का मूल नाम तथा दवा का कॉम्पोजिशन भी कहते हैं। जब हम इसको मेडिकल स्टोर पर खरीदने जाते हैं तो ये अपने जेनरिक नाम desonide cream से मिल जाता है। इसके अलावा कोई अन्य नामों से मिलता है जिसे हम दवा के ब्रांड नेम कहते हैं। कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम जैसे कि Dosetil cream, Desowen cream, Etonide cream, D care cream तथा डेसोएड क्रीम, ये इसके कुछ पॉपुलर ब्रांड है जो आपको फ्रीली मिल जाएंगे। और ये सभी ब्रांड एक ही जगह दूसरे सब्स्टिट्यूट भी किए जा सकते हैं, एक ही जगह दूसरे भी लिए जा सकते हैं, क्योंकि सभी का जो कॉम्पोजिशन होता है वो डेसोनाइड ही होता है। और हो सकता है इनके अलावा भी किसी अन्य नाम से आपको अपने एरिया में ये दवा मिल जाए, जो भी आपको इजीली मिले उसे आप ले सकते हैं। अब अगर यहाँ पे इस दवा की प्राइस के बारे में बात करें, कितने रुपए में क्रीम मिल जाती है, तो जैसा कि ये तीन अलग अलग पैकिंग में अवेलेबल है, लेकिन जो ज़्यादातर चलने वाली पैकिंग है वह है 10 ग्राम की तथा 15 ग्राम की। तो इन दोनों की एवरेज प्राइस को हम जान लेते हैं। जो 10 ग्राम की पैकिंग की क्रीम है ये आपको सौ रुपये से रखाकर एक सौ चालीस रुपये की एम आर पी मिल जाती है, और जो 15 ग्राम की पैकिंग है ये एक सौ पचास रुपये से लगाकर दो सौ रुपये की एम आर पी में आपको मिल जाती है। और यहाँ पे जो डेसोवेन नाम की क्रीम है ये काफ़ी महंगी, अदर जो ब्रांड है इससे भी आपको ज़्यादा पैसे देने पड़ सकते हैं। जो भी आपको आसानी से मिले उसे आप लें, क्योंकि सबका असर एक ही जैसा होता है। अब वीडियो में आगे इसके यूजेस को जानने से पहले हम ये जान लेते हैं किन किन व्यक्तियों को इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए, किन में कॉन्ट्राइंडिकेटेड है। उनमें वह व्यक्ति जिनको डायबिटीज़ है, ग्लाउकोमा की बीमारी किसी को है, स्किन पर बड़े बड़े सोर हो रखे हैं, ब्लिस्टर हो गए, हाइव्स हो गए, साथ ही किसी प्रकार का क्रैक है, इंजुरी हो गई हो, स्किन पर कोई इन्फेक्शन हो जैसे बैक्टीरियल इन्फेक्शन, फंगल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन, तो इन सभी पेशेंट्स को इस क्रीम का प्रयोग नहीं लेना चाहिए। साथ ही इनके अलावा किसी अन्य प्रकार की बीमारी आपको है तो उसके बारे में अपने डॉक्टर को सूचित करें, जिससे कि आवश्यकता होने पर यह क्रीम आपको दी जा सके। और दोस्तों एक और बात बताना चाहूँगा, यह cream as a OTC product, over the counter product भी प्रयोग ली जा सकती है, मतलब बिना डॉक्टर के अलावा इसको आप ले सकते हैं। अब इसकी यूजेस को जान लेते हैं, किन किन बीमारियों में, किन किन स्किन की कंडीशन में इसका प्रयोग लिया जाता है। तो जैसा कि शुरुआत में हमने जाना था कि एंटी इन्फ्लामेटरी, एंटी प्यूरिटिक तथा वेसो कंस्ट्रक्टिव प्रॉपर्टी रखती है, तो सूजन, खुजली तथा नसों को सिकोड़ना के कार्य करती। जिन बीमारियों को इसको ठीक करने के लिए प्रयोग लाया जाता है उसमें प्रमुख बीमारियां हैं एटोपिक डर्मेटाइटिस बीमारी, सेबोरिक डर्मेटाइटिस तथा कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस। इन तीनों ही बीमारियों में स्किन पर खुजली चलती है, सूजन आ जाती है, रेडनेस होती है और ज़्यादा सीवियर स्थिति होने पर पपड़ी उतरने लग जाती है, क्रैक और रेशेस भी होने लग जाते हैं। यहाँ पे अगर इन बीमारियों का थोड़ा इंट्रोडक्शन जानें तो एटोपिक डर्मेटाइटिस, जिसे हम एटोपिक एक्जिमा भी कहते हैं, यह सामान्यतः बड़ों में, बुजुर्गों में तथा वयस्कों में सब में होने वाली बीमारी है, लेकिन ज़्यादातर इसको बच्चों में देखा गया है और बच्चों में होने पर इस क्रीम का इसमें प्रयोग लिया जाता है, मतलब कि इस desonide cream का प्रयोग बेबीज़ में, बच्चों में भी लिया जा सकता है। दूसरी जो बीमारी है सेबोरिक डर्मेटाइटिस, यह बीमारी है जिसमें व्यक्ति की स्कैल्प पे जो सिर है वहाँ पे पपड़ी जैसा उतरने लग जाता है, तो रेडनेस और इचिंग भी रहती है, यह बीमारी रहती है। और कॉन्टैक्ट डर्मेटाइटिस वह बीमारी है जो किसी मेटल, सब्सटेंट या सरफेस इनके स्किन टच में आने पर स्वेलिंग होने लग जाती है, खुजली होती है और कई बार हाथों की पपड़ी भी उतरने लग जाती है। यह तीनों ही स्थितियां हैं, इन तीनों में ही इसका प्रयोग लिया जाता है। अगली स्किन डिजीज है सोराइसिस। यह वह स्थिति है जिस समय मरीज की स्किन पर गहरे या लाल रंग के चकत्ते हो जाते हैं। इन चकत्तों में सूजन आना तथा खुजली चलना आम समस्या होती है। इस समय में भी यह क्रीम डॉक्टर द्वारा दी जाती है। इसके अलावा किसी अन्य कारण से भी स्किन पर सूजन आना, खुजली होना या रेडनेस होने जैसी स्थिति हो तो उस समय इस क्रीम का प्रयोग लिया जा सकता है। इन स्किन डिजीज़ के अलावा अन्य बीमारियों की अगर बात करें तो इसका प्रयोग यदि किसी व्यक्ति को एक्ने हुए, कील मुहासे, एक्ने पिंपल हुए तो उनको ठीक करने के लिए इसका प्रयोग लिया जाता है। कई बार इसका प्रयोग एक्ने स्कार्स, जो एक्ने के निशान होते हैं, उनको ठीक करने के लिए लेते हैं। अगर डार्क पैचेस हो गए हैं, डार्कनेस हो गई, स्पॉटिंग हो गई चेहरे पे, तो भी इसको ठीक करने के लिए लिया जाता है। और इसके अलावा इसका प्रयोग विटिलिगो नाम की बीमारी में भी किया जाता है, जिसमें व्यक्ति के शरीर पे सफ़ेद चकत्ते हो जाते हैं, उसमें ना तो खुजली चलती है ना दर्द होता है, लेकिन उस बीमारी में भी इसका प्रयोग लिया जाता है। और कुछ बीमारी ऐसे जिसमें सपोर्टिव medicine के रूप में इसका प्रयोग लिया जाता है, जैसे कि यदि किसी व्यक्ति को स्केबीज़ की बीमारी हो गई हो, जो चमड़ी की जुओं की बीमारी है, तेज खुजली उसमें चलती है। इसके अलावा डेंड्रफ किसी को हो गया हो तब भी इसका प्रयोग एज ए सपोर्टिव medicine दिया जाता है। दोस्तों यहाँ पे मैंने ज़्यादा से ज़्यादा यूजर्स कवर करने की कोशिश की, लेकिन फिर भी हो सकता है इसके अलावा किसी अन्य स्थिति में डॉक्टर अपने अनुभव के आधार पर किसी स्किन डिजीज में इसका प्रयोग लें।
अब इस क्रीम के साइड इफेक्ट को जान लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति को इसके साइड इफेक्ट होते हैं तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। जो मोस्ट कॉमन साइड इफेक्ट है उसमें व्यक्ति को जिस जगह पे इस क्रीम को प्रयोग लिया है वहाँ पे चुभन हो सकती है, जलन हो सकती है, इरिटेशन हो सकती है, थोड़ी बहुत सूजन भी आ सकती है। और इसके अलावा जिस बीमारी को ठीक करने इसका प्रयोग लिया गया है, जैसे कि खुजली को ख़त्म करने के लिए और सूजन को, रेडनेस को ख़त्म करने के लिए, वह स्थिति बहुत ही ज़्यादा बिगड़ जाएगी। इसके साथ ड्राई स्किन की समस्या भी हो सकती है। ये कुछ इसके साइड इफेक्ट के तौर पर देखा गया। यदि ये या इसके अलावा कोई दूसरे अनवांटेड इफेक्ट आपको मिले तो तुरंत ही एक बार जिस जगह पे क्रीम को अप्लाई किया है उस जगह को पानी से धो लें, फिर नज़दीकी अस्पताल में आप मिले जिससे कि आपको प्रॉपर ट्रीटमेंट दिया जा सके। अब वीडियो के लास्ट में जान लेते हैं इस क्रीम को किस तरह से लगाया जाता है और कितने दिनों तक लगाया जाता है। अगर एडल्ट की बात करें तो इस क्रीम को बड़ों में दिन में दो बार या दिन में तीन बार जिस जगह पे इस प्रॉब्लम हुई है वहाँ पे लगाने की सलाह दी जाती है और उस जगह पे एक पतली सी लेयर लेके ही लगाएं, ज़्यादा मात्रा में उनको नहीं लगाएं क्योंकि स्टेरॉइड क्रीम में कुछ प्रॉब्लम कर सकती है। इस क्रीम को सामान्यतः एक हफ्ते से दो हफ्ते तक लगाते हैं तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिल जाता है और फिर भी कई बार डॉक्टर ज़्यादा प्रॉब्लम होने पर चार हफ्ते तक भी इसका प्रयोग लेने की सलाह देते हैं। और अगर बच्चों के लिए बात की जाए तो यहाँ पे एक बात आपको ध्यान रखनी है, यदि किसी बच्चे की उम्र तीन महीने से कम है तो उसमें इसका प्रयोग नहीं लिया जाएगा। तीन महीने से ज़्यादा उम्र के बच्चे में ही इसको दिया जाता है। उस समय बच्चों को दिन में दो बार ही लगाने की सलाह दी जाती है और बच्चों में बिना डॉक्टर की सलाह इसका प्रयोग नहीं करें। वही सात दिन से चौदह दिन में अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। और अगर इस क्रीम को आप as a O T C product over the counter बिना डॉक्टर की सलाह लेते हैं तो आप विशेष बात ध्यान रखें, इस क्रीम का प्रयोग ज़्यादा से ज़्यादा चार हफ्ते तक करें, एक महीने से इस तरह का ज़्यादा प्रयोग नहीं करें। अगर आप कर लेते हैं, आपको अच्छा रिजल्ट मिल रहा है, तो उस समय जब इस क्रीम का लंबे समय तक प्रयोग करेंगे तो आपके चेहरे पर सूजन आ सकती है, चेहरा लटक सकता है, पफी फेस आपका हो सकता है, साथ ही बाल उग सकते हैं। ये कुछ समस्याएं हो सकती है जो आगे लंबे समय तक आपको रहेंगे। इसके लिए बहुत बड़ा ट्रीटमेंट भी आपको लेना पड़ेगा, इसलिए इस क्रीम को चार हफ्ते से ज़्यादा प्रयोग नहीं करें। तो दोस्तों, ये कंप्लीट डिटेल desonide cream के बारे में मैंने बता दी है। उम्मीद करता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको मिली होगी, सभी डाउट्स आपके क्लियर होंगे और वीडियो आपको जोर से पसंद आया होगा। यदि वीडियो आपको पसंद आए वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो किसी और के भी काम आ सके। और अभी तक आपने अपने YouTube channel learn about medicine को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए बटन को दबाकर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाएं जिससे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके।